अस्सलाम वालेकुम क्लास। बच्चों, आज नेक्स्ट हमने 1.2 एक्सरसाइज करनी है। 1.2 के आपके फर्स्ट 13 क्वेश्चंस आपके सिलेबस में है, लेकिन आज हमने फर्स्ट सेवन क्वेश्चन डिस्कस करने हैं। ठीक है, सबसे पहले आपको एक फार्मूला बताती हूँ। अगर आपके पास कोई Complex number है, उसकी पावर कहा गया है कि फाइंड आउट करें, तो जब भी किसी Complex number की पावर फाइंड आउट करनी है, आप सबसे पहले उसे पोलर फॉर्म में चेंज करोगे। पोलर फॉर्म में complex number z equal to r cos theta plus iota sine theta होता है। उसके बाद आपने जब उसकी पावर अप्लाई करनी है तो आप उसके जो पोलर फॉर्म होगी उसकी होल पावर ले लोगे। होल पावर का मतलब होगा फर्स्ट टर्म की भी वही पावर है, सेकंड टर्म की भी वही पावर है। आर की पावर एन तो डायरेक्ट कर दोगे, लेकिन जब भी कभी कोस थीटा और साइन थीटा के ऊपर कोई पावर आ जाए और आपने पावर इम्प्लाई करनी हो तो इसका मतलब ये होता है कि जो पावर है उसको आप उसके एंगल से मल्टीप्लाई कर देते हो। जब आप पावर को उसके एंगल से मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो cos n theta plus iota sine n theta हो जाएगी। यानी कि जो भी पावर होगी रेडियस की डायरेक्ट ले लेनी है और कोस और साइन के एंगल के साथ पावर को मल्टीप्लाई कर देना है। अब देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन स्टार्ट होता है। क्वेश्चन नंबर वन में आपको उन्होंने कहा हुआ है कि गिवन एक्सप्रेशन को आपने ए प्लस एओटा बी की फॉर्म में लिखना है। तो देखिए, यहाँ पे बेसिकली पावर की बात हो रही है, इसके अंदर जो टर्म आती है वो हमेशा जेड होती है। आपने लिखा कि गिवन आपको z equal to minus three hundred plus iota है। सबसे पहले पावर है तो इसे पोलर फॉर्म में चेंज करोगे। पोलर फॉर्म में चेंज करने के लिए आर और थीटा की वैल्यू चाहिए। आर देखें, फर्स्ट टर्म का स्क्वायर प्लस सेकंड टर्म का स्क्वायर होता है, तो आपने minus under root three square plus one square लिखा। स्क्वायर प्लस में चेंज हो जाएगा आपके पास, माइनस साइन और इसे कट के थ्री आ जाएगा, ये वन आ जाएगा, यहाँ से रेडियस की वैल्यू टू आ गई। उसके बाद देखिए आपके पास जो z equal to minus under root three plus iota था, इसके अंदर x नेगेटिव है, y पॉजिटिव है, और जब आपका x नेगेटिव हो y पॉजिटिव हो तो आपका ये सेकंड क्वाड्रेंट बनता है। सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर एंगल आपका पाई माइनस थीटा होता है, तो आप लिखोगे angle pi minus tan inverse y over x है। Y की वैल्यू वन है, x की वैल्यू अंडर रूट थ्री है। इसकी आप कैलकुलेटर पे वैल्यू निकालोगे, ये पाई बाय सिक्स आएगा, तो इसको सॉल्व करोगे, थीटा की वैल्यू फाइव पाई बाय सिक्स आ जाएगी। ये जितना भी काम करना है कैलकुलेटर में, ये आपने रेडियन के अंदर कन्वर्ट करके करना है। कैलकुलेटर में डिग्री पे आपका कैलकुलेटर फिक्स होगा, आपने उसे रेडियन में चेंज कर लेना है, फिर सारा काम पाई की फॉर्म में आ जाएगा। उसके बाद जब आपके पास थीटा और आर की वैल्यू निकली, आप उससे जेड को पोलर फॉर्म में लिखोगे, z equal to r cos theta plus iota sine theta होता है। आर की जगह उसकी वैल्यू, थीटा की जगह उसकी वैल्यू लगा दी। क्वेश्चन में उसकी पावर टू कही हुई थी तो बोथ साइड आपने उसकी पावर टू ले लेनी है। पावर टू लोगे तो होल पावर टू आ गई, रेडियस पे अलग से पावर का स्क्वायर आ जाएगा, और कोस और साइन पे जब पावर आ रही है उसकी एंगल से मल्टीप्लाई हो जाती है, आप उसकी एंगल से मल्टीप्लाई कर दोगे। टू थ्री ज़ार सिक्स होता है, टू का स्क्वायर फोर होगा, ये फोर बन जाएगा। कैलकुलेटर पे ये वैल्यूज निकालोगे, इसका आंसर वन बाई टू आ जाएगा, इसका माइनस हंड्रेड थ्री आ जाएगा। सिंप्लीफाई करोगे तो एट the and ये आपका आंसर होगा। इसी तरह बाकी दो पार्ट्स हैं वो आप लोगों ने खुद करने हैं। उन दोनों पार्ट्स में भी वैल्यू कही हुई है, आप उसे पहले लिखोगे। पोलर फॉर्म में चेंज करने के लिए आर और थीटा की वैल्यू निकालोगे, जिस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा होगा उसके रिस्पेक्ट से रिस्पेक्ट से थीटा निकालोगे। पोलर फॉर्म में लिखने के बाद देखोगे होल पावर क्या है, होल पावर जब अप्लाई करोगे फर्स्ट टर्म की पावर हो जाएगी और एंगल्स के साथ वो पावर मल्टीप्लाई हो जाएगी। करने के बाद कैलकुलेटर से वैल्यू निकालोगे तो एट the end आपका आंसर आ जाएगा।
क्वेश्चन नंबर थ्री में ये कि Complex number ओवर की फॉर्म में आ रहा है। मैंने बताया था जब Complex number डिवीजन की फॉर्म में आ रहा हो तो नीचे वाले टर्म का कॉन्जुगेट लेते हो, उसे मल्टीप्लाई डिवाइड करते हो, कॉन्जुगेट में आयोटा का साइन चेंज हो जाता है, तो आपने इसका कॉन्जुगेट लिया, आपके पास one minus under root three iota आ गया। कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई डिवाइड के ऊपर वाली टर्म्स अलग सॉल्व की, नीचे वाली टर्म्स अलग सॉल्व की, एलसीएम लिया, सिंप्लीफाई किया, करने के बाद जेड आ गया minus one by two minus under root three by two iota. अब इस Complex number को आपने पोलर फॉर्म में चेंज करना है, फिर ही आप इसकी पावर अप्लाई कर सकते हो। पोलर फॉर्म में चेंज करने के लिए आर की वैल्यू निकाली, आपने थीटा देखा थर्ड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, दोनों नेगेटिव है तो थीटा की वैल्यू निकाली, थर्ड क्वाड्रेंट में थीटा थीटा माइनस पाई होता है, आपने उसकी वैल्यू निकालने के बाद उसे पोलर फॉर्म में लिखा z equal to r cos theta plus iota sine theta. उसकी पावर सिक्स थी तो बोथ साइड पावर सिक्स अप्लाई कर दी, वन की पावर सिक्स वन ही होता है, इसके साथ सिक्स मल्टीप्लाई हो जाएगा एंगल्स के साथ। कैलकुलेटर पे सॉल्व करोगे तो एट द एंड इसका आंसर आपके पास वन आ जाएगा। अब ये तो हो गया आपके पास क्वेश्चन नंबर वन। अब नेक्स्ट आपके पास है क्वेश्चन नंबर टू। नेक्स्ट देखें क्वेश्चन नंबर टू में आपसे कहा है आपने सिंप्लीफाई करना है, आपको एक Complex number दे दिया, पावर्स की फॉर्म में दिया, पावर मैंने बताया जब भी आए एंगल के साथ मल्टीप्लाई कर देते हो। तो देखें बेसिकली यहाँ पे पहले इस कोस के साथ टू थीटा था, साइन के साथ भी इसके साथ थ्री, इसके साथ फाइव और फोर, इसका मतलब इसकी होल पावर टू भी है, इसकी पावर थ्री है, इसकी फोर है, इसकी सेवन है। अगर मैं ये टू वाली पावर को बाहर निकालना चाहूँ तो मेरे पास आ जाएगा cos theta plus iota sine theta की पावर टू, क्योंकि इसकी होल पावर का मतलब यही है कि ये थीटा के साथ भी ही ये मल्टीप्लाई होना है, इसके साथ भी। तो ये जो टू टू यहाँ से पता चलता है थीटा के साथ टू मल्टीप्लाई हो रहा था, इसलिए हम इसे ओवर की फॉर्म में लिख सकते हैं। क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि अगर ये चीज़ हो cos theta plus iota sine theta की पावर एन हो तो ये आपके पास इक्वल होता है cos n theta plus iota sine n theta. तो अगर ये यहाँ से ये स्टेप से इस स्टेप पे आ सकते हो तो इस स्टेप से बैक वाले स्टेप पे भी जा सकते हो, यानी कि अगर एन यहाँ पे इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो एन को अगले स्टेप में आप उसकी पावर में भी लिख सकते हो। तो टू मल्टीप्लाई हो रहा था, टू को पावर में लिख दिया। इसी तरह थ्री मल्टीप्लाई हो रहा था लेकिन साथ में माइनस साइन भी आ रहा है, जब माइनस साइन आ रहा हो तो माइनस थ्री आ जाएगी पावर। यहाँ पे फोर के साथ माइनस साइन भी आ रहा है तो इसकी पावर माइनस फोर हो जाएगी। यहाँ सिंपल प्लस के साथ फाइव आ रहा है तो प्लस फाइव हो जाएगी। माइनस साइन तब लाजमी लेना जब सेंटर में माइनस साइन आ रहा हो। करने के बाद देखें चारों की बेस सेम हो गई है, बेस सेम हो गई है, फाइव टू ज़ा टेन होता है, सिक्स थ्री ज़ा माइनस एटीन, ये minus twenty eight forty. Basis same हो तो ऊपर वाली पावर्स ऐड हो जाती है जो प्रोडक्ट होती है और डिवीजन में सब्ट्रैक्ट हो जाती है। इन दोनों की बेस सेम है, इसकी पावर ऐड करोगे तो माइनस एट बनेगा ऊपर, नीचे की पावर ऐड करोगे तो प्लस ट्वेल्व बनेगा। ये प्लस ट्वेल्व जब ऊपर जाएगा माइनस ट्वेल्व में चेंज हो जाएगा तो eight minus twelve minus twenty आ जाएगा। तो यहाँ से इस टर्म की cos theta plus iota sine theta की होल पावर माइनस ट्वेंटी आ जाएगी। और माइनस ट्वेंटी को आप अगर सॉल्व करके लिखना चाहो आप लिख सकते हो कोस माइनस ट्वेंटी थीटा, जब वो उसके साथ मल्टीप्लाई होगा plus iota sine minus twenty theta, और इन जनरल इसे लिख सकते हो C I S minus twenty into theta. यानी पावर सारी पहले कॉमन कर ली, एक फॉर्म में चेंज किया, उसकी जो होल पावर है उसको उसके साथ मल्टीप्लाई करके सी आई एस की फॉर्म में बता देना है।